भूमिति के अनुसार एक प्रतल में एक बिंदु से समान अंतर पर जो उसी प्रतल पर होते हैं, ऐसे बिंदुओं के समूह को वृत्त कहते हैं।
चलो ना बगीचे में खेलेंगे दीदी, क्या बोर कर रही हो?
अरे बगीचे में नहीं जाएँगे ना, वहाँ पर तुम सिर्फ़ मेरी गो राउंड पर बैठते हो और मुझे उस पर चक्कर आते हैं।
अरे चक्कर तो आएगी ही, वह तो चक्की जैसी गोल गोल घूमती है ना।
ए, तुम्हें चक्री बनाना आती है ना?
हाँ, तुझे सीखनी है?
चलेगा, चलो हम खेलते हैं।
ठहर जरा, मैं सामान लाता हूँ। अब हम इस पे एक वृत्त निकालेंगे,
इसे कंपास कहते हैं।
लेकिन इससे वृत्त एकदम ठीक से निकाल सकते हैं यह पता है।
मेरे पास कंपास तो नहीं है, चलो मैं इस कटोरी का इस्तेमाल करती हूँ।
हाँ, अभी यहाँ बीच में कंपास की नोक से एक बिंदु तैयार हुआ है।
इसे कहते हैं केंद्र बिंदु।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है। अब हम नोक और पेंसिल में अंतर लेंगे और कागज़ में छेद करेंगे। हाँ, अभी हम ये काट लेते हैं। अब ये पेंसिल केंद्र में घुसाएंगे, फिर हमारी चक्री हो जाएगी तैयार।
अरे वाह, तुम्हारी चक्री क्या घूम रही है। अब मैं भी बनाऊंगी। आ, कुछ रह गया लगता है। आ, इसका केंद्र बिंदु कहाँ पर है? अब मैं पेंसिल कहाँ से घुसाऊं? यहाँ घुसा कर देखती हूँ। अरे ये घूम क्यों नहीं रही है? जरा देखो तो ये क्यों नहीं घूम रही?
दिखाओ, मैं एक बार करके देखता हूँ। हाँ, तुमने इसमें बीच में ठीक से छेद नहीं किया है।
मैंने गोला बनाने के लिए कटोरी का इस्तेमाल किया था ना, तो फिर केंद्र बिंदु कैसे निकालूं?
हम्म, ठीक है, हम भैया के पास चलते हैं, वो कुछ बताएंगे।
भैया देखिए, मैंने पन्ने पर एक गोल बनाया और बाद में उसे काटा। उसमें पेंसिल केंद्र बिंदु में घुसाई तो मेरी चक्री तैयार हो गई।
हम्म। चक्र। अरे वाह! ये पेंसिल बिल्कुल केंद्र बिंदु में कैसे घुसाई?
हम कंपास की सहायता से चक्र निकालते हैं तो उसकी नोक बीच में रहती है, वही मध्य बिंदु रहता है।
अच्छा, बराबर है। लेकिन आप लोगों की गाड़ी रुक कहाँ गई?
मेरे पास कंपास नहीं था ना, इसीलिए मैंने इस कटोरी का इस्तेमाल किया और गोल निकाला। लेकिन मुझे केंद्र बिंदु कहाँ है ये मिल ही नहीं रहा था, इसीलिए मैंने अंदाजे से पेंसिल घुसा दी, लेकिन ये अच्छी तरह घूम ही नहीं रही है।
यानी केंद्र बिंदु को कैसे ढूंढना है, ये आपका प्रश्न है। हाँ, हम एक करेंगे, जाओ अंदर से कागज लेके आओ, उस पर हम केंद्र बिंदु निकालेंगे। बहुत अच्छा, कटोरी दे दो। ये देखो, ये वर्तुल है, उसे मैं आधी घड़ी में मोड़ दूंगा। ये हो गया अर्धवर्तुल। इसे खोलने के बाद मुझे बताइए यहाँ कितनी रेखाएं दिखाई देती हैं?
एक,
अभी ये मैं फिर से मोड़ देता हूं और उसके ऊपर एक बार फिर मोड़ लेता हूं। ये देखिए, चौथाई रोटी के समान दिखता है। अभी खोलने के बाद कितनी रेखाएं दिखती है?
दोन।
बहुत खूब। अभी ये दो रेखाएं जिस बिंदु को छेदती हैं वो इस वर्तुल का केंद्र बिंदु होगा।
यही केंद्र बिंदु है, ये कैसे जाना?
एक करो, एक कागज आपके वर्तुल पर रखकर देखिए।
अरे ये तो एकदम बराबर बैठ रहा है।
इसी कटोरी से निकाला है ना वर्तुल। अभी जो केंद्र बिंदु है उसी में पेंसिल नोच लो। अब घुमाओ। वाह!
अरे क्या मस्त घूम रही है, इससे भी अच्छी घूम रही है।
<laughs> चलो, अब खेलना हो गया तो पढ़ाई के लिए बैठो।
एक सेकंड भैया, हमें कुछ देखना है।
क्या हुआ, अब क्या हुआ?
कागज पर एक गोल निकाल कर दो, मैं उसे कैंची से काटूंगी।
अच्छा ठीक है।
अब मैं इसे एक बार मोड़ कर देखती हूँ और देखती हूँ क्या एक लाइन आती है या नहीं। अरे वाह, क्या बात है, आ गई। और हमारे गोल के केंद्र बिंदु से भी होकर गुजर रही है ये। अब चौथाई में मोड़ कर देखती हूँ। अरे वाह, सही सोचा था मैंने, ये दो रेखाएँ जहाँ छेदती हैं वही वृत्त का केंद्र बिंदु होता है।
चलो अब हो गया सब आपका, पढ़ाई के लिए बैठ जाओ।
नहीं ना भैया, हम दोनों को शीशा पानी खेलना है।
ठीक है, जल्दी खेल खत्म करो और पढ़ाई के लिए बैठ जाओ।
हम सब कुछ इकट्ठा ही कर लेंगे।
चलेगा, चलो।
अभी हम एक वृत्त निकालेंगे। ये लो।
ये कैसा गोल निकाला है तुमने, ठीक से निकालो।
अच्छा आया है। इतना बड़ा कंपास कहाँ से लाऊं?
अरे हमारे शिक्षिका के पास है ना बोर्ड पर लिखने वाला कंपास, तुम्हें कुछ नहीं आता।
क्यों रे, क्यों झगड़ा कर रहे हो?
मुझे बड़ा वृत्त निकालना है, लेकिन इतना बड़ा कंपास नहीं है। और रमा हट करके बैठी है कि वृत्त अच्छा ही आना चाहिए।
ठहरो, मुझे मालूम है वृत्त कैसे निकालना है।
कैसे? कंपास है तुम्हारे पास?
अरे नहीं रे, एक रस्सी लेके आ जाओ।
रिबन चलेगी?
हाँ चलेगा।
ले आता हूँ। ये ले लो।
इसको एक नोक के इधर बांधेंगे और गोल घुमाएँगे।
अरे बड़े होशियार हो तुम।
नहीं, ये मुझे पहले से ही मालूम था। माँ रंगोली निकालती है ना, तब ऐसा ही वृत्त निकालती है।
ये आज मैं कुछ नया सीखा। हाँ? चलो चलो, पढ़ाई करो, चलो। चलो चलो, पढ़ाई करो, चलो। स्नेहल और साइली को शीशा पानी खेलना था। ये खेल हम हमारे बचपन में खेलते थे। शीशे के यानी कंगन के शीशे के टुकड़े हाथ में लेकर झट से नीचे वर्तुल में छोड़ देना। इसमें से एक एक टुकड़ा आहिस्ते से आहिस्ता आहिस्ता बाहर निकालना। निकालते समय दूसरा टुकड़ा हिला तो आपकी हार है। पूछिए अपनी माँ तथा दीदी को। वर्तुल ये आकार हमारा खास दोस्त है। छाया जैसे हमेशा साथ रहता है।
सुबह उठने के बाद, पाठशाला में जाते समय, खाना खाते समय चौरस तथा समकोणाकार की चार बाजुएँ समान होती है। समकोण तथा आयत की सामने वाली बाजुएँ समान रहती हैं। आप विचार करते हैं तो वर्तुल में ऐसा नहीं है, ठीक है? आपने अभी देखा है कि केंद्र बिंदु और पेंसिल से ही रेशा निकाली। यह हुआ वर्तुल का परिघ तथा घेरा। अभी इस घेरे पर बिंदु लेंगे, एक अर्धगोलाकार में। इस हर बिंदु का केंद्र बिंदु से अंतर समान ही है। मैंने कहा इसलिए नहीं, जाँच कर देखेंगे। ये सलाई ली और केंद्र बिंदु और परिघीय बिंदु पर रखी, बिल्कुल फिट रखी जा सकती है। अभी और दो तीन जगह सलाई रखकर देखेंगे, वहाँ भी वही अनुभव करते हैं। इस परिघ पर कौन सा भी बिंदु और केंद्र बिंदु जोड़कर एक रेखा निकालेंगे। इसे त्रिज्या ऐसे कहते हैं। इस त्रिज्या की लंबाई सभी जगह गोल में समान ही रहती है। अभी हमने देखा कि राघव ने धागा इस्तेमाल करके वर्तुल निकाला, यानी धागे की लंबाई वर्तुल निकालते समय बदली नहीं। आपके घर में वर्तुलाकार अनेक वस्तुएँ हैं। बर्तन पर रखने के लिए होता है वो ढक्कन, थाली, जाली वाली टोकरी, ये वस्तुएँ इस्तेमाल करके वर्तुल निकालिए। उनकी त्रिज्या, व्यास तथा घेरा यानी परिघ नापिए। अभी एक पट्टी लीजिए, इस घेरे पर तथा परिधि पर कहीं भी बिंदु लीजिए। ये बिंदु और केंद्र बिंदु इन्हें जोड़ने वाली एक सरल रेखा निकालकर उसे आगे बढ़ाया। घेरे तक इस रेशा की लंबाई नापी तो दो सलाई जितनी होती है। इस रेशा को व्यास कहते हैं। अभी दूसरे बिंदु से निकालकर देखेंगे तो भी उतनी ही लंबाई होगी। वर्तुल का व्यास सभी जगह समान लंबाई का और त्रिज्या से दुगना होता है। चलिए झट से कागज और पेंसिल लीजिए। दो उंगलियों में पेंसिल पकड़ के हाथ से आहिस्ता घुमाया तो वर्तुल तैयार होता है।
और वो भी कंपास का उपयोजन न करते हुए। हमने क्या सीखा? एक, बीच में केंद्र बिंदु लेकर वर्तुल निकाल सकते हैं। दो, कंपास का उपयोजन गोल निकालने के लिए करना है। तीन, त्रिज्या और व्यास वर्तुल में दिखाना। चार, अर्धवर्तुल कैसे तैयार होता है? स्वाध्याय, कंपास की सहायता से वर्तुल निकालिए। दिए वर्तुल में त्रिज्या और व्यास दिखाइए।